नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कद्दू के कोफ्ता की सब्जी। अब देखिए, कद्दू एक ऐसी सब्जी है जिसे काफ़ी लोग नहीं पसंद करते हैं। काफ़ी लोग खा तो लेते हैं पर तरह तरह के मुंह बनाते हैं, बच्चे हो या बड़े। पर आज ये कोफ्ता की सब्ज़ी अगर आपने एक बार बना ली और इसे चावल या रोटी के साथ खा लिया तो हर बार इसे आप बनाना पसंद करेंगे। उसके लिए देखिए, मैंने यहाँ पर ले लिया है 250 ग्राम कद्दू और इसके ऊपर का छिलका निकाल लेना है और इसके अंदर के जो बीज है ना वो भी हमें निकाल लेने हैं और इसे फेंक देना है हमें। और ये जो कद्दू है इसे हमें अच्छे से पानी से वॉश करके कद्दूकस यानी कि ग्रेट कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से कद्दू को इस तरह से ग्रेट कर लिया। सबसे पहले हम कोफ्ता बनाएंगे। तो कोफ्ता बनाने के लिए ना कद्दू को हमें हमेशा कद्दूकस करना पड़ता है। देखिए, इस तरह से करने के बाद इसके अंदर मैंने डाल दिए थोड़े से धनिया के पत्ते, स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा और इसी के साथ ना कोफ्ते के लिए इसके अंदर हम डालेंगे एक कप बेसन। अब इसके अंदर आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ना, अ, कद्दू के अंदर इतना ज़्यादा मॉइस्चर होता है ना, तो बस इसका जो आटे की तरह बनाएंगे ना कोफ्ता के लिए वो इसी तरह से हो जाएगा। पर फिर भी अगर आपको लगता है पानी डालने की ज़रूरत है तो आप डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला। और एक सॉफ्ट आटे की तरह से गूंद लेना है और बस हाथों पर थोड़ा सा तेल लगाकर इसके कोफ्ते बना लेने। अब आप गोल भी कोफ्ते बना सकते हैं, एकदम बॉल का शेप भी दे सकते हैं या फिर लंबे कोफ्ते भी, कोई भी शेप दे, कोई भी आकार दे, पर ध्यान ये रखना है कि वो ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, मीडियम साइज़ का ही बनाना। और कोफ्ते को तलने के लिए मैंने पहले से ही तेल गरम करने रख दिया था। अच्छे गरम तेल में आपको कोफ्ते डालने हैं, ठंडे तेल में मत डालना। और ये जो कोफ्ते ना एकदम ऊपर से सुनहरे हो जाए, एकदम अच्छे से कुरकुरे क्रिस्पी हो जाए, तब तक इसे हमें फ्राई करना है यानी कि तल लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मिक्स भी करते रहना ताकि हर तरफ अच्छे से कोफ्ते हम फ्राई कर सके, अच्छे से हर तरफ ये पके। यहाँ पर आप देख सकते हैं एकदम सुनहरे हो गए, अच्छा कलर आ गया है। तो बस इसे हम निकाल लेंगे। और ये कोफ्ते ना, अ, ग्रेवी में तो अच्छे लगते ही हैं, पर ये ऐसे भी खाने में काफ़ी बढ़िया लगते हैं। इसे कोई भी चटनी के साथ खाए, केचप के साथ खाए। चलिए अब कोफ्ते के लिए ग्रेवी बनाएंगे। उसके लिए मैंने गैस को ऑन के कढ़ाई रख दी है। इसमें मैंने डाल दिया दो चम्मच तेल। जैसे गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच जीरा और दो बारीक कटे हुए प्याज। इसे हमें भूनना है। अब देखिए प्याज को ना ज़्यादा लाल होने तक ना भूने, बस इसका हल्का सा कच्चापन दूर हो जाए, समझ लीजिए एक से दो मिनट तक ही भूनना है। उसके बाद आधी चम्मच इसके अंदर आपको डाल देनी है अदरक लहसुन की पेस्ट और इसे और एक मिनट तक भूनना है ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन दूर हो जाए।
देख सकते हैं एक मिनट तक भूनने के बाद भी ना प्याज ज़्यादा लाल नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर वो क्या अच्छा नहीं लगता है खाने में। उसके बाद ग्रेवी के अनुसार मसाले डालेंगे तो स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच कसूरी मेथी को मसल कर डालना। काफ़ी अच्छा स्वाद देती है। इन सबको एक मिनट तक अच्छे से भूनना। उसके बाद मैंने तीन से चार टमाटर को काट कर मिक्सर में डालकर पीस लिया था। तो बस ये पीसे हुए टमाटर डाल दें, टमाटर की प्यूरी डाल दें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसे ढक कर बिल्कुल धीमी आंच पर, यानी कि बिल्कुल लो फ्लेम पर हम चार से पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार से पाँच मिनट हो गए हैं और मसालों ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। अब इसके अंदर हम डालेंगे दो कप पानी। पानी आपको अभी ज़्यादा लग रहा होगा, पर क्योंकि कोफ्ते भी सोक करते हैं पानी, इसलिए दो कप पानी डालना और ये उबाल आने तक इसे पकाना। देख सकते हैं ग्रेवी में अच्छा उबाल आ गया है। तो ये जो तैयार किए हुए कोफ्ते हैं, इसके अंदर हमें डाल देने हैं। अच्छे से इसे मिक्स करना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देना और इसे लगभग आपको छः से सात मिनट के लिए पकाना है। इसे ढककर मत पकाना, खुला ही पकाना और हाँ बीच बीच में इसे इस तरह से मिक्स करते रहना। यहाँ पर लगभग छः से सात मिनट हो गए हैं और ये बढ़िया सी कद्दू के कोफ्ता की सब्ज़ी बनकर तैयार है, जो बहुत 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 ही टेस्टी लगती है। मैं तो कभी इसे रोटी के साथ खाती हूँ, कभी बाखरी के साथ और कभी चावल के साथ। ज़्यादातर मैं इसे चावल के साथ ही खाती हूँ क्योंकि बहुत अच्छा स्वाद देती है। और देखिए कोफ्ते भी कितने अच्छे से पके हैं तो ज़रूर ट्राई करना। और यहाँ तक आए तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.